Kotak Mahindra bank में अपना सेविंग अकाउंट ऑनलाइन ओपन करने के लिए सबसे पहले तो मैंने video के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी लोग कोटक महिंद्रा की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जहां से आप अपना zero balance account open कर सकते हो, उसी पे आप आ जाओगे। जहां पर आपको अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले तो अपना जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पर हमें फिल करना है और यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी जो भी बैंक को हम कम्युनिकेशन के लिए देना चाहते हैं फिल कर देंगे और अपना एरिया का जो पिन कोड है उसे हम यहाँ पर फिल करेंगे और ओपन नाउ के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। अब इतना करते ही हमारी ईमेल आईडी यानी कि जीमेल आईडी जो हमने यहाँ पर फिल किया था उस पर एक वन टाइम पासवर्ड बैंक की तरफ से सेंड किया जाता है, जिसको आपको यहाँ पर फिल करना है। अब अगला जो पेज आता है जहाँ पर आप सभी को अपना जो पैन नंबर है वो यहाँ पर इस बॉक्स में कैपिटल लेटर्स में फिल करना होगा। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपना जो आधार नंबर है बारह डिजिट का उसको आपको फिल करना है और यहाँ पर बैंक की जो भी टर्म एंड कंडीशंस हैं उनको आपको यहाँ पर रीड कर लेना है। एग्री के ऑप्शन पे क्लिक करना है, देन प्रोसीड टू वेरीफाई के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। तो हमारे पैन कार्ड पर जो भी नेम है उसके कुछ फ्यू यहाँ पर वर्ड्स हमें दिखाए जा रहे हैं, जिसमें कि आपको वेरीफाई कर लेना है कि आपका ही ये पैन कार्ड है। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देन आप देखोगे कि आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर भी एक ओटीपी को यहाँ पर सेंड किया गया है। वो ओटीपी सिक्स डिजिट का यहाँ पर हमें फिल करना है। देन वेरीफाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब इतना करते ही आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड पर जो भी हमारे फोटोग्राफ थी, हमारा नेम, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर सारी चीज़ें ऑटोमेटिक यहाँ पर आ चुकी हैं। अब यहाँ पर बैंक को जो अदर डिटेल्स की नीड है जो आधार पे मौजूद नहीं थी वो हमें यहाँ पर खुद से ही फिल करना होगा, जिसमें कि सेलेक्ट ऑक्यूपेशन की डिटेल्स पे आना है। यहाँ पर आप एक स्टूडेंट हो, हाउस वाइफ हो या फिर एक बिजनेसमैन, तो यहाँ पर आप मैंने स्टूडेंट सेलेक्ट किया है। तो स्टूडेंट की जो इनकम है कहाँ से होती है, मेजर इनकम का सोर्स आपको बताना है, फैमिली से होती है। ईयरली इनकम के सेक्शन में आना है, यहाँ पर जो भी आपकी इनकम का स्लैब है सेलेक्ट करना है। मैरिटल स्टेटस के सेक्शन में आना है, आप मैरिड हो सिंगल हो सेलेक्ट करना है। देन आपको अपने फादर का जो नेम है यहाँ पर आपको कंप्लीट जैसा आधार पे है उसी तरीके से आपको फिल कर लेना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर मदर्स माइडन नेम का ऑप्शन मिलता है, जिसमें कि आपको अपने माँ का नाम जो शादी के पहले था वो यहाँ पर आपको फिल करना है, जो कि सिक्योरिटी रीजन के लिए यहाँ पर मांगा जाता है। कभी भी अगर आप अपना लॉगिन पासवर्ड भूल जाते हो तो यहाँ पर ये डिटेल्स फिल करके अपना जो पासवर्ड है फॉरगेट कर पाओगे, तो यहाँ पर फिल करना है। देन रिपीट यहाँ पर माइडन नेम को फिल कर देना है। देन रिपीट कंफर्म के सेक्शन में आपको अपनी माँ का नाम यहाँ पर रिपीट टाइप कर देना है। अब जैसे मैंने प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि मेरे सामने एक एरर आ चुका है, this address is not serviceable. जो भी आपका एड्रेस आपने फिल किया है उसके आसपास के रेडियस में कोई भी कोटक महिंद्रा की ब्रांच फिजिकली अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए बैंक नहीं चाहता है कि आप किसी रिमोट एरिया से अपना अकाउंट ऑपरेट करो। इसके लिए आपको यहाँ पर एक नया कम्युनिकेशन का एड्रेस फिल करने के लिए बोला जाता है, जो कि आप मैनुअली खुद से दर्ज कर सकते हो। जो आधार से एड्रेस आपका आया हुआ है उसके अलावा एडिशनल कोई भी एड्रेस आप दे सकते हो, जहां पर आप बैंक से जो भी कम्युनिकेशन होना है, जो भी आपके डॉक्यूमेंट सेंड किए जाएंगे वो आप यहाँ पर कलेक्ट कर पाओ। तो यहाँ पर आप किसी भी कंपनी में काम करते हो उसकी डिटेल्स फिल कर सकते हो, या फिर आप किसी दूसरी लोकेशन में आपका कोई फ्रेंड रहता है, रिलेटिव रहता है, तो उसका जो एड्रेस है आप इंटर कर सकते हो। बाकी मेन आपके अकाउंट से जो आपका परमानेंट एड्रेस है वही लिंक रहेगा। तो बैंक का जो भी एटीएम आपके घर के पते पर आएगा वो इसी एड्रेस पर आप पा सकोगे। तो एड्रेस को फिल करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले तो हाउस एंड बिल्डिंग नेम, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हो, आपका हाउस नंबर आपको नहीं पता तो यहाँ पर अपने गाँव का नाम ही आप फिल कर दोगे। देन परमानेंट एड्रेस जो भी आप दे रहे हो उसका complete address line first line two के सेक्शन में फिल करना है। कोई भी लैंडमार्क है जिससे कि कोरियर वाला जब आपका कार्ड लेकर के आए इजीली पहुंच सके। आप यहाँ पर कोई भी फेमस बिल्डिंग है, कोई लैंडमार्क है जो कि आप बताना चाहो बता सकते हो। पिन कोड को आपको फिल कर देना है। देन प्रोसीड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब अगला जो पेज आया है जहां पर नॉमिनी की डिटेल्स भी ऐड करने के लिए बोला जाता है, जिसमें कि ये जो नॉमिनी की डिटेल्स आप चाहो तो बैंक को आप बाद में भी बता सकते हो, लेकिन हम चाहते हैं कि साथ ही के साथ अपना जो भी उत्तराधिकारी होगा उसको भी हम फिल कर देते हैं। तो ऐड नॉमिनी नाउ के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर नॉमिनी का जो भी नेम है कंप्लीट यहाँ पर जैसा उसके आईडी प्रूफ पर है फिल करना है, और जो भी आपसे नॉमिनी का रिलेशन है कई सारे यहाँ पर ऑप्शन आपको दिखाए गए हैं, आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। नॉमिनी की जो भी डेट ऑफ बर्थ है आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में नॉमिनी का जो भी कम्युनिकेशन का एड्रेस है, अगर वो आपका भी कम्युनिकेशन का एड्रेस है, सेम ही एड्रेस है, तो यहाँ पर आपको इनेबल करने का ऑप्शन मिलता है, जिसमें कि आप यहाँ पर जो एड्रेस आपने मैनुअली इंटर किया था इनेबल कर दोगे तो दोनों का ही एड्रेस सेम यहाँ पर इंटर हो जाएगा, जिसके बाद में आप आगे बढ़ सकते हो। आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अब अगला जो पेज आया है जिसमें कि बैंक की कुछ टर्म एंड कंडीशंस बताई गई हैं, साथ ही में आप पॉलिटिकली एक्सपोर्ट पर्सन नहीं हो, आपका राजनीति से कोई संबंध नहीं है, आप इंडिया के बाहर कोई भी टैक्स का पेमेंट नहीं करते हो। इसी के साथ में आप Virtual Debit कार्ड जो कि फ्री में आपको इशू किया जाएगा वो आप चाहते हो तो यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सारे ही ऑप्शन पे आपको टिक कर देना है। देन प्रोसीड टू एमपिन के ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पर सिक्स डिजिट का जो एम पिन है वो हमें चूज़ करना है। कभी भी दोबारा से हमें अगर लॉगिन करना है तो ये जो एम पिन है उसके ज़रिए हम लॉगिन कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम अपने मर्जी का फिल कर लेंगे। रिपीट यहाँ पर अपना जो एम पिन है हम फिल कर देंगे और कंफर्म एम पिन के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर एम पिन हमारा सक्सेसफुली सेट हो चुका है। तो यहाँ पर ये जो वर्चुअल कार्ड इशू किया जा रहा है कुछ इस तरीके का आपको फ्री में ही मिल जाएगा, जिसको आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ में आप अपनी केवाईसी जैसे ही करोगे तो ये जो कार्ड है फिजिकल अपने घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से जो एटीएम कार्ड आपके घर के पते पर आता है वैसे आप इसको भी मंगा सकते हो। बाकी ऑनलाइन एक्सेस आप ऐसे ही यूज़ कर पाओगे एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पर हम प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
अब अगला जो पेज आया है जिसमें कि कंग्रेचुलेशन दिया गया है कि आप कोटक महिंद्रा बैंक का एक क्रेडिट कार्ड भी है जो कि आप बिना कोई इनकम प्रूफ के इशू करा सकते हो। कोई नया पर्सन है जिसका अभी सिविल स्कोर अच्छा नहीं है, वो कोटक महिंद्रा बैंक से एफडी के अगेंस्ट कार्ड को इशू करा सकता है, जो कि बाद में भी इस कार्ड को हम इशू करा सकते हैं, इसलिए हम अभी स्किप करेंगे। हमारा जो अकाउंट है वो सेट हो रहा है और फ्यू सेकेंड के अंदर आप देखोगे हमारा जो कस्टमर आईडी नंबर है वो यहाँ पर आ चुका है। हमारा account number, FSO code, UPI handle भी हमारा क्रिएट हो चुका है। तो आपका जो वर्चुअल कार्ड जो है बनाया गया है उसकी भी डिटेल्स आपको दिखाए गए हैं, सीवीवी, एक्सपायरी, जिसकी वजह से आप ऑनलाइन कोई भी शॉपिंग करना है तो वो भी राइट आपके इनेबल हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमारी जो बैंकिंग डिटेल्स दी गई हैं उनके ज़रिए हम अपने अकाउंट को यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन इस अकाउंट में आप देखोगे कि आगे भी आपको कुछ स्टेप दिए गए हैं इसमें कि फुल केवाईसी अगर आप कर लोगे तो कितना भी अमाउंट आप इस अकाउंट में रख सकोगे, आपको कोई भी लिमिटेशन नहीं रहेंगे। तो केवाईसी करना काफ़ी सिंपल है। कंप्लीट केवाईसी के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको बताया जाता है कि केवाईसी करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपको ओरिजिनल पैन कार्ड सिग्नेचर करके दिखाने होंगे। तो हम यहाँ पर प्रोसीड टू वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर सबसे पहले तो हमें डॉक्यूमेंट अपने कैप्चर करने हैं फोटोज उनकी, तो टैग फोटोज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले तो हम अपना पैन कार्ड कुछ इस तरीके से कैप्चर कर लेंगे। इसके बाद में अपनी जो खुद की सेल्फी है उसको भी प्लेन बैकग्राउंड में कुछ इस तरीके से हमें कैप्चर कर लेना है। अब इसके बाद में सिग्नेचर का पार्ट बचता है, जिसपे कि एक प्लेन पेपर पर ब्लू या फिर ब्लैक पेन से आपको सिग्नेचर करके यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो इतना करते ही आप देखोगे कि हमारी तीनों ही चीज़ें यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी हैं। इसी के साथ आप देखोगे कि ये जो पेज है रिडायरेक्ट हो जाता है वीडियो केवाईसी के लिए, जिसमें कि बैंक का जो कर्मी है यहाँ पर इस वीडियो कॉल में कनेक्ट करेगा। जो भी इंफॉर्मेशन उसकी तरफ से पूछी जाती है, जिसमें कि बेसिकली आपका नाम हो गया, पैन कार्ड दिखाना हो, सिग्नेचर करके यहाँ पर दिखाने होंगे। वीडियो केवाईसी सक्सेसफुली होने के बाद में आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। अब आप सभी को कोटक महिंद्रा बैंक की जो एप्लीकेशन है कोटक मोबाइल बैंकिंग ऐप, इसको अपने फोन में इंस्टॉल कर लेना है। इस एप्लीकेशन के अंदर आप अपने अकाउंट को लॉगिन कर पाओगे। एप्लीकेशन में जितने भी बैंकिंग के फीचर्स दिए गए हैं उनको आप यूज कर पाओगे।